कलबुर्गी और यादगीरी DCC बैंक अभी फार्मर का लोन देने के लिए रेडी हो गया दस तारिक आने वाले दस तारिक हमारे राज्य के मुक्यमंत्री बीएस एडियूरप्पा जी और कौापरेटिव मिनिस्टर स्टी सोमसेकर जी यहां के दस हजार फार्मर को पचास करोड रुपिया इंटरस्ट फ्री लोन देने के लिए कलबुर्गी के लिए आने वाले हैं यह हमारा सवब्या के हम मानते हैं कि पहली बार एक मुक्यमंत्री DCC बैंक लोन देने के लिए जो फार्मर को लोन देने का प्रोग्राम है उसमें स्यामिल हो रहा है तो ये हमारा गरों का बात है और हमारा खुशी का बात है आने वाले मार्च येंड तक हमारे कलबुर्गी और यादगीरी DCC बैंक ये एक हजार करोड रुप्या तीन लाख फार्मर को देने जा रहा है ये बहुत बड़ा हमारे एक कामियाभी है अभी हमारे जो नया अड्मिनिस्टेशन है पहले हम 21 प्लेस पे थे हम करनाटक में अभी हमारा नया टीम आने के बाद अभी हमने 11 प्लेस पे आ गए हमारे जो हमारे साथी लोग है जो हमारे को सपोर्ट किया उस वज़े से इस कामियाभी तक हम पहुंच सरकें ट्रांजेक्शन क्या है कितने तक हम आने वाले मार्ज तक 1000 करोड रुप्या तीन लाख फार्मर को हम देने जा रहा है अभी हमारा बैंक का अभी 200 करोड रुपया अभी दिया हुआ है वह अगस्त के अंट तक हम 200 करोड रुपया नबाड से मिलने वाला है वह भी वागदान किया हुआ है वो भी हम फार्मर को देने जा रहा है और हमारा वोन फंड भी है 200 करोड रुपिया अभी जो फार्मर के पास बचा है उसको वशूल करके वो भी फिर हम लोन देने में लगाएंगे हम तो कोवीड के टाइम पर हमने इंटर्स फ्री लोन इसलिए दे रहें कि फार्मर को थोड़ा बहुत इंटर्स देने में तकलिफें हो रहा है तो उस फार्मर को इंटर्स फ्री लोन हमने दिया तो वह उनका खेती में जो काम के लिए उप्योग कर सकता है और खेती में ज्या हमने डैरी फार्म के लिए दे रहे हैं गोट फार्मिंग के लिए दे रहे हैं और अर्टिकल्चर के लिए दे रहे हैं ऐसे हमने सब तरीके के लोन जो फार्मर जो उनकेती करना चाहते हैं उसका जो भी मदद हमारे से चाहते हैं उसको हम मदद करने के लिए हम कभी भी रडी ह हमारे राज्य के मुक्यमंत्री और राइत नेता बिये सेडिय उर्पा जी हमारे कलबुर्गी नगर को आने वाले 10 तारीक फार्मर को लोन देने के लिए आ रहा है उस समय हमारे DCC बैंक कलबुर्गी 10 अजार फार्मर को 50 करोड रुपिया इंटर्स प्री लोन देने का प्रोग्राम दा रहे हैं उस सांकेतिक रूप से उसका उदगातन हमारे CM साब और हमारे कौपरेटिव मिनिस्टर साब मिल के करींगे